की CM आतिसी सपत ग्रहण के बाद अब अपना कार्यबार ग्रहण करने के लिए सचवाल है पूंची जहां उन्होंने CM की कुर्सी ने ग्रहण कर उसके बगल में अपनी कुर्सी लगाई और का आज मैंने दिल्ली के मुख्यमंत्री का कार्यबार संभाला है जिम्मेदारी संभाली है आज मेरे मन की वही व्यता है जो भरत जी की थी जब भगवान श्री राम 14 वर्ष के लिए अयोध्या से वनवास पे गए और भरत जी को अयोध्या का शासन संभालना पड़ा जिस तरह भरत जी ने 14 साल तक भगवान श्री राम की खड़ाओ रखकर अयोध्या का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओगी भगवान श्री राम ने अपने पिता जी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवा स्विकार किया इसीलिए हम भगवान श्री राम को मर्यादा पूर्शुर्तम कहते हैं उनकी जिंदगी हम सब के लिए मर्यादा और नیतिक ता की एक मिसाल है बिलकुल उसी तरहां अरवन केजरी वार जी ने इस देश की राजनीती में मर्यादा और नेतिक ता की एक मिसाल रायन की है पिछले दो साल से भारतिय जनता पाटी ने अर्वंद केजरी वाल जी पर कीचे और उचालने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी उन पर जूटे मुकदमें लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा जब अर्वंद केजरी वाल जी को सुप्री शाइब कोई भी और नेता होता तो मुक्यमंतरी की कुरसी पर बैठने से पहले दो मिनट भी नहीं सोचता लेकिन अर्वंद केजरी वाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुक्यमंतरी की इस कुरसी पर नहीं बैठूँगा चब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते हैं और उन्होंने मुख्यमंत्री पज्द से स्थीफ़ा दी दिया लेकिं दिनली के मुख्यमंत्री की कुरसी यह कुरसी अर्विन के इजरीवार जी की है मुझे पूरा भरोसा है कि फरबरी में चार महीने में जो आने वाले चुना है दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ, अपने आशिरवाद के साथ, अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरिवाल जी को मुख्यमंतरी की कुरसी पर बठाएंगे तब तक ये कुरसी इसी कमरे में रहेगी, अर्विन केजरिवाल जी का इंतसार करेगी धन्यवाद